So hey guys and welcome back to my channel. तो गाइस ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो आर्ट कंपटीशन का रेफरेंस फ़ोटो है उस रेफरेंस फ़ोटो का आउटलाइन मैं आपको बना के दिखाऊंगा, वो भी बहुत ही ईजी ट्रिक से। तो कैसे आप बना सकते हैं, तो ये पूरी सीरीज़ चलेगी। तो ये पहला पार्ट है, आप लोग देख सकते हैं। और सबसे पहले मैं आपको रेफरेंस फ़ोटो दिखा सकता हूँ, कितनी क्लियर रेफरेंस फ़ोटो है। आप डाउनलोड करके वहाँ रेफरेंस फ़ोटो देख सकते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दें अगर चैनल पर नए हैं तो। और जिन लोगों को नहीं पता ये मैं क्यों बना रहा हूँ, तो आर्ट कंपटीशन चैनल पे चल रहा है, आप जाके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने ग्रिड कंप्लीट कर लिया है। तो अभी मैं आउटलाइन बनाना आपको बताता हूँ। तो आउटलाइन बनाने के लिए इसको भी ग्रिड में होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी इसको ग्रिड में कन्वर्ट करते हैं। हम देख सकते हैं मैंने ग्रिड में कन्वर्ट कर लिया है इसे। तो अभी हमें देखना है यहाँ पे कि किस बॉक्स से स्टार्ट करना है। तो हमें आइस से स्टार्ट करना है और आइस में हमें पहले ये सनग्लास से स्टार्ट करते हैं। तो सनग्लास का पहला इधर से देखते हैं कि तो जिन लोगों को प्रॉब्लम है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं मुझे, ठीक है। तो इधर से स्टार्ट करते हैं, 1 2 3 और 1 2 3। तो 1 2 3 1 2 3 यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। जूम करना है हम लोगों को और ऐसे स्टार्ट करना है, एकदम लाइट प्रेशर यूज़ करना है, कोई भी ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं करना है इस पर।
I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं कैसे ड्रॉ कर रहा हूँ, बहुत ही आसानी से, बहुत ही लाइट प्रेशर यूज़ करके, क्योंकि मुझे कोई भी जल्दबाजी नहीं है, एकदम लाइट प्रेशर यूज़ कर रहा हूँ। और आपको मेज़रमेंट सबसे पहले ध्यान रखना होगा, एकदम लाइट प्रेशर यूज़ करते हुए भी आपको मेज़रमेंट ध्यान रखना होगा, कौन सी लाइन कितने बॉक्स में कितना अंदर है। सबसे पहले बात है आपको बॉक्स देखना होगा, कौन से बॉक्स के अंदर कितना पार्ट है। अगर आप अच्छे से मेज़रमेंट कर पा रहे हैं तो आपकी आउटलाइन एकदम परफेक्ट बनेगी, ये मैं लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपको देखना है। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं इरेजर का यूज़ नहीं करता हूँ तो इरेजर का यूज़ करता हूँ, क्योंकि मुझसे भी एकदम परफेक्ट नहीं बनता है। मैं इरेजर का यूज़ करके कई बार मिटाता हूँ, फिर मैं एकदम परफेक्ट तरीके से बनाता हूँ। तो आप लोगों को भी बहुत ही ध्यान से और देख के ही आउटलाइन को बनाना है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात और, तो कई लोग मुझसे पूछते हैं आप कौन सा पेपर यूज़ करते हैं, तो मैं ऑडी का पेपर यूज़ करता हूँ। और एक बात कि ऑडी का पेपर इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है, मैटर ये चीज़ करती है कि आपके अंदर टैलेंट कितना है, आपकी स्किल कितनी है। अगर आपकी स्किल अच्छी है तो आप एक टेक्स्ट बुक पे भी बहुत ही अच्छी ड्राइंग बना सकते हैं। तो बनाने में ये नहीं है कि आपको हड़बड़ी तो कतई नहीं करनी है, जल्दबाजी आप सोचे कि जल्दी से बन जाए, नहीं, जल्दबाजी नहीं करनी है, एकदम नॉर्मल, एकदम पेशेंस के साथ आपको बनाना है। क्योंकि स्केच एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप जितना ज़्यादा पेशेंस रखेंगे उतना ही अच्छा ज़्यादा निखार आएगा और ज़्यादा मज़ा आएगा। अगर आपको मज़ा आता है स्केचिंग करने में तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि स्केचिंग करने में जिसको भी मज़ा आता है उसको ड्रॉ करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है और वो बहुत ही अच्छी तरीके से स्केच को बना सकता है। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि अगर आप स्केच को बहुत ही आसानी से सोच रहे हैं कि बन जाता है तो ऐसा नहीं है, आप लोगों को थोड़ा पेशेंस रखना होगा और स्लोली स्लोली एकदम हल्के हल्के हाथों से बनाना होगा, ठीक है। कोई भी ज़्यादा हाई प्रेशर यूज़ नहीं करना है, मेज़रमेंट, ठीक है, और जल्दबाजी नहीं। तो हर चीज़ मिला के अगर आप पूरी तरीके से कंप्लीट बनाएंगे तो बहुत मज़ा आएगा। और रेफरेंस फ़ोटो इतनी अच्छी है, आप देख ही सकते हैं। तो गाइज़ यार बीच बीच में म्यूज़िक इसलिए डाल रहा हूँ ताकि आप लोग बोरियत महसूस ना करो और ज़्यादा मज़ा आए वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं कितने स्लोली स्लोली प्रोसेस से तीथ बना रहा हूँ, ठीक है। मैं कोई जल्दबाजी नहीं कर रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये हो जाती है कि कई लोगों को लगता है कि बहुत ही आसानी से बन रहा है, तो ऐसा नहीं है। मैं थोड़ा फास्ट लगा देता हूँ क्योंकि कई लोगों को बहुत बोरियत महसूस होता है। 45 मिनट का अगर ये वीडियो है, अगर मैं ये पूरा वीडियो अपलोड करूँ तो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा और लोग पूरा नहीं देखेंगे। तो इस वजह से मैं सोचता हूँ कि थोड़ा थोड़ा यार दिखाऊँ ताकि तुम लोगों को मज़ा भी आए और तुम लोग कुछ सीख सको इस चीज़ से। तो ये देख सकते हैं। तो गाइज़ यार तुम लोग वीडियो ज़रूर शेयर कर देना, अगर शेयर कर सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि मेरे लिए और उन लोगों तक ज़रूर शेयर करना जो आर्ट कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहते थे और इस वीडियो का वेट कर रहे थे Outline Tutorial का। तो यार और हो सके तो सौरभ भाई तक ये वीडियो पहुंचा देना, अगर शेयर कर देना तो बहुत ही अच्छी बात है मेरे लिए। तो गाइज़ यार यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने आउटलाइन पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आउटलाइन कैसी बनी हुई है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत thank you. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Do practice, do improve, take care, bye bye.